सेक्टिन नाइंज बीपीएसी प्रिलिम्स एड्मीट कार्ड को लेकर बीपीएसी ने अपने अफिसियल वेबसाइट पर एक डेट जाई किया है और इस डेट के अनुसार एड्मीट कार्ड 15 सितंबर से डाउनलोड किया जा सकते हैं किंटू इस बार जब आप आपड्मीट कण डाउनलेड करेंगे तो एक्जेक्टेंट नाम पता नहीं चले उस दिन आपको जीरे का नाम और क्येंदर का DENNIS पता चले गांकि सेंट्र connects posts क्या एक में नाम क्या है उस संबंध में जो आपका डैस्वोड है 26 सितंबर 2023 को सुचना उपलब्द हो जाएगी कि एग्यक्ट जो आपका सेंटर है उसका नाम क्या है यानि कि अभी जो आप 15 तारिक को एड्मिट कार्ड डाउनलोड करेंगे उसमें बाकी चीजे रहेंगी कोड के साथ सेंटर कोड के साथ और लेकिन जो सेंटर कोड है उसका एग्यक्ट नाम क्या है यह आपको पता चलेगा 26 सितंबर 2023 को सुरक्षा कारणों से बीपेसी के द्वरा किया गया है पहल सराहनिय है क्योंकि छात्रों को मुक्रूप से जनकाली होनी चाहिए को उनकी परिक्षा किस जिले में हो रही है ताकि वो समय से अपने टिकट करा सके और बाकी जो अव्योस्था होती है लास्ट मिनट उससे बज़ सके साथी साथ बीपेसी ने इस बार भी इस चीज़ का उलेख किया है कि अभिहरती 11 बज परिशा कक्ष में अपने इंधारित स्थान पर निश्चित रूप से उपस्तित रहें जिससे की बायोमेट्रिक अथेंटिकेशन और फेसियल रिकॉगनाइजिशन का कार्सा समय संपन कराया जा सके साथी साथ जो बीपेसी कई बार नोडिफिकेशन के बाद हैं से सुचित कर चुका है आपको उस चीज़ का उलेख किया गया है कि चार विकल्फ होंगे और निगेटिव मार्किंग वन थार्ड होगी यानि कि अब जो है 69 बीपीसी समय पर होगा या नहीं होगा इसमें कोई भी एक पैसे का डाउट नहीं है आप पूरी लगन से तयारी करें सीटों कि संख्या भी ठीक ठाक है अगर इसमें कुछ सीटे और बढ़ जाती है तो 500 सीटों कि संख्या क्रॉस कर सकती है कि इतने भी सीटे हैं वह भी ठीक ठाक सीटे मानी जाएंगी PCS में जब PCS लगातार आते हों तो लगवग इसी रेंज में सीटे आती हैं